हेलो दोस्तों, मैं Bisan Dutt tips only win से, और आज हम बात करेंगे दोस्तों चेन्नई और बेंगलोर की रेसें हैं 10 फरवरी को, और दोनों में ही यार शॉर्ट सिलेक्शन लेके चलूँगा। और चेन्नई में आ जाते हैं, चेन्नई का कार्ड थोड़ा सा यार आ, मतलब आप कह सकते हैं क्लासेस की रेसें हैं, तो क्लास फाइव की पहली रेस है। पहली रेस दो बज के पंद्रह मिनट में, आखिरी रेस चार बज के पैंतालीस मिनट में। तो चेन्नई की बात कर लेते हैं, पहली रेस में ग्यारह सौ मीटर क्लास फाइव की रेस है यार। आ, मेरा पिक रहेगा तीन number M S G fantasy. Last time घोड़ा मतलब स्लो निकल के विदाउट भी रेस थी ईस्टर्न मैडन के आगे, और उससे पहले फेवरेट था, इंक्वायरी ओपन हुई थी घोड़े पे यार। और यहाँ पे उम्मीद करी जा सकती है इस बार ही घोड़ा ग्यारह सौ मीटर जाना है और जीते। और सात नंबर पिक करके चलूँगा दोस्तों इसी रेस में, लिटिल वंडर। लास्ट टाइम भी मैं इसको लेके चला था घोड़े को, और यहाँ पे ऐसे अमित बैठा दिया, लास्ट टाइम बिना बिप की रेस थी, और उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे घोड़ा। और सेकंड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, इसमें नौ नंबर भी यार आप देख सकते हैं। और सेकंड रेस 1200 मीटर क्लास फाइव की रेस है दोस्तों, इसमें जो मेरा पिक रहेगा दो नंबर फुल ऑफ सरप्राइज के मुकेश कुमार। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूंगा दोस्तों पाँच नंबर हरन इनायत, ठीक है। और थर्ड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास फोर की रेस है, और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों आ, एक number turf melody. Last time भी बहुत बैटिंग हुई थी यार, घोड़ा आ, नहीं जीत पाया। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक करके चलूंगा दो नंबर एम्प्रेस रॉयल, उससे पहले नॉन स्टार्टर दिया था और लास्ट टाइम काफ़ी लॉन्गर रोड में घोड़ा जीता है यार। फारिद अंसारी अच्छी राइडिंग कर रहा है चेन्नई में इस सीज़न। और चौथी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1600 मीटर क्लास थ्री की रेस है यार। इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों दो नंबर रूबी रोज़ा एस फारिद अंसारी, और पाँच number supreme dance P Sai Kumar, और इसमें तीन नंबर भी है दोस्तों, तीन नंबर पे आप नज़र रख सकते हैं। थर्ड रेस में पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास टू की रेस है, और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों तीन number empress eternal. Last time slow निकल के भी घोड़ा यार काफ़ी चौदह सौ मीटर में अच्छा जीता। और चार नंबर इलिस्ट्रियस रूलर घोड़ा यार कंटिन्यू परफॉर्म कर रहा है, और उम्मीद करते हैं यहाँ पे फिर चौदह सौ में एक बेटर रन देखने को मिले। और इस रेस में तीसरा घोड़ा यार एक नंबर ही है, तीन घोड़ों की रेस होती है इसलिए जो दिख रहा है वो बताता जा रहा हूँ दोस्तों साथ में।
और छठी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, हज़ार मीटर क्लास फोर की रेस है और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, पाँच number Eastern Maiden P Sai Kumar. Last time अच्छी विक्ट्री थी यार, साढ़े पाँच लेंथों से। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा इसी रेस में, दस number fabulous so S A Amit. ठीक है दोस्तों, चेन्नई का कार्ड यार मैंने जैसा बताया कि इतना इजी नहीं लग रहा है जितना आ, और होता है, और क्या पता हो अपने सिलेक्शन से आप लोगों को मदद मिले। ठीक है दोस्तों, और चेन्नई के लिए यार आप सभी को मेरी तरफ से बेस्ट विशेष दोस्तों। और आ जाते हैं इसी के साथ बेंगलोर की रेसों में। और बेंगलोर की रेस दोस्तों, आ, पहली रेस एक बज के तीस मिनट में है दोस्तों। टोटल नौ रेसें हैं और पहली रेस में आ जाते हैं। पहली रेस में जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, दो number cash out Alex Rosario. और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूंगा दोस्तों इसी रेस में, एक number N A Boolean Imran Khan. ठीक है, सेकंड रेस में आ जाते हैं दोस्तों। सेकंड रेस 1600 मीटर की रेस है यार। लास्ट टाइम एक नंबर पे बहुत बैटिंग हुई थी। आ, जैसा मैं बताता हूँ, पता नहीं क्यों कभी मुझे कुछ घोड़े समझ नहीं आते। मुझे तो लास्ट टाइम ये घोड़ा समझ ही नहीं आ रहा था इतनी बैटिंग क्यों हो रही थी, बल्कि इस बार कहीं ना कहीं पे सूटेबल डिस्टेंस में जा रहा है। और यहाँ पे दोस्तों इस रेस में जो मेरा पिक रहेगा पाँच नंबर टर्कोमैन ए संदेश, और काफ़ी अच्छी विक्ट्री थी यार। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक करके चलूँगा दोस्तों, दो नंबर अगस्तो अरसद आलम। घोड़े बहुत हैं यार इस रेस में। थर्ड रेस में आ जाते हैं दोस्तों इसी के साथ बारह सौ मीटर क्लास फोर की रेस है। और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, आठ number activated Y S Srinath. और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूंगा दोस्तों इस रेस में एयर ब्लास्ट एलेक्स रोजारियो। काफ़ी बार ये घोड़ा यार मैं सिलेक्शन में ले चुका हूँ दो तीन बारी, बट इस बारी यहाँ पे कुछ टीयर्स ऑन करे जा रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं इस बारी कुछ बेटर रन देखने को मिले घोड़े का। और आ जाते हैं दोस्तों चौथी रेस में, 1200 मीटर की रेस है, थ्री ईयर ओल्ड की। सारे ही बच्चे घोड़े भाग रहे हैं यार, घोड़े सारे बढ़िया हैं और सभी ब्रिड भी अच्छी, पेडिग्री सारी अच्छी लग रही है यार। स्पीकिंग ऑफ विच की डेफोडिल का बच्चा भी भाग रहा है, एक्सीलेंट आर्ट, और मतलब जो जो टॉप ब्रीड हैं सारी देखने को मिल रही है यार। और यहाँ पे डेफोडिल बोला था यार मैंने, डेफोडिल देख रहा हूँ मैं, हाँ दिख गया मेरे को। तो इस रेस में मैं सिंगल ही घोड़ा पिक करके चलूँगा यार, दो घोड़े डाल दूंगा कहीं ना कहीं पे वो दो ही में नज़र रह जाती है, तो मैं सिंगल ही घोड़ा पिक करके चलूँगा जो ट्रैक वाइज सुपीरियर लग रहा है। तीन नंबर रॉयल मैसूर अक्षय कुमार। और यहाँ पे बुक के हिसाब से भी यार डिवाइस दे रहे हैं इसको।
और आ जाते हैं इसके बाद दोस्तों पांचवी रेस में 1200 मीटर की रेस है क्लास फोर की। यहाँ पे दोस्तों जो मेरा पिक रहेगा दो नंबर आर्कवे एस जॉन, दूसरा तीसरा ही लग रहा है यार घोड़ा, इस बार ही उम्मीद करते हैं घोड़ा जीते। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा इसी रेस में एक number sociable Alex Rosario. Last time बहुत बैटिंग हुई थी यार, बहुत जिसे कहते हैं कि आ, शायद प्लेस इतनी लगी थी इस घोड़े की और ड्राइवर के नीचे, बट जैसा होता है अक्सर गायब हो गया था घोड़ा, पांचवा हो गया था। और इस बारी 200 मीटर शॉर्ट जाना है, एक नंबर का गेट है, कहीं ना कहीं पे लग रहा है उम्मीद है कि घोड़ा रहे बोर्ड में या जीते, जीतने के भी चांस हो सकते हैं। और इसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी रेस में 1400 मीटर क्लास थ्री की रेस है। और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों तीन नंबर शुभांकर अक्षय कुमार, लास्ट टाइम बहुत बढ़िया जिताया था यार अक्षय कुमार ने। और इसी रेस में दोस्तों घोड़ा चार नंबर भी है यार, पाँच नंबर भी, घोड़े बहुत हैं इस रेस में, और नौ नंबर भी है। और दूसरा घोड़ा मेरा पिक रहेगा इस रेस में आठ नंबर सिजारविच केजी लिखितप्पू। लास्ट टाइम सिक्सटी केजी में भागा था ड्राइवर के नीचे, रोमन पावर के आगे गुड साइकिल लगाए, भाव साठ पैसे का था। और यहाँ पे इस बारी वेट का एडवांटेज होना चाहिए, बिल्कुल लोअर वेट में घोड़ा जा रहा है यार, सिर्फ जॉकी का वेट है, उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देखने को मिले। और मेजर इवेंट में आ जाते हैं दोस्तों, सातवीं रेस है the sprinters trial stakes, grade three की रेस है। और यहाँ पे मैं टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड लेके चलूँगा यार। और एक नंबर पे आ जाते हैं पहले Agnostic, कलकत्ता का टॉप स्प्रिंटर यही है यार, मतलब 1200 मीटर में जीता था लास्ट टाइम पे उच्च काफ़ी लोअर रोड में। और जितने भी मतलब कलकत्ता का तो बेस्ट ही घोड़ा है, जैसे मैंने बताया था मल्टीट्यूड बना था, वैसे ही कुछ घोड़े की परफॉर्मेंस है इस टाइम पे। और सारे रन अगर आप देखेंगे मेरे ख्याल से छः सात run already back to back जीत चुका है घोड़ा। तो यहाँ पे ये फाइनल एंट्री देख रहा हूँ दोस्तों, है कि नहीं है? नहीं, इस घोड़े की फाइनल एंट्री नहीं है, तो ये डिजर्व भी करता है। और उसके बाद डिजर्व तो सभी करते हैं यार। और दूसरी रे-, दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा इसी रेस में all attractive A Imran Khan. Last दोनों ही रन यार फॉरेस्ट फ्लेम के साथ में गुड सेकंड लगा 1400। अगर 1400 या 1600 में ये रेस होती तो शायद हो सकता था ये सिंगल घोड़ा हो, बट यहाँ पे 1200 है और उम्मीद करी जा सकती है कि 1200 में एक बेटर रन देखने को मिले। और उसके बाद तीन नंबर दोस्तों एंडेवर विड्रॉन है, चार number golden oaks front runner है दोस्तों, और अच्छी फील्ड में जिन्हें कहते हैं कि सभी अच्छे घोड़ों के साथ भागा हुआ है, तो यहाँ पे बिल्कुल ही इस घोड़े का चांस बनता है।
और छः नंबर knotty dancer दोस्तों लास्ट टाइम 65 केजी में भागा था और कोई उस दिन जिसे कहते हैं शायद मे बी रन ही लिया है और ट्रैक बहुत सुपीरियर जा रहा है दोस्तों। इस बार ऐश जॉन के नीचे बिल्कुल घोड़ा बनता है यार और ट्रैक बहुत इम्प्रेसिव जा रहा है और यहाँ पे जीतने के बिल्कुल चांस है knotty dancer के। और सात नंबर स्टार ग्लोरी यही लास्ट टाइम बीट किया हुआ इसने knotty dancer को, बट इस बारी सूरज के बदले विनोद शिंदे बैठा दिया है और यहाँ पे अपसेट आप कंसिडर कर सकते हैं इसको। एंडेवर के आगे गुड थर्ड लगा हुआ घोड़ा है ये। आठ नंबर है एजेटिक क्वीन, बिल्कुल टोट अपसेट में आप इसको भी देख सकते हैं, कुछ भी हो जाता है, रेस है यार। और दोस्तों इस रेस में आ, दो नंबर ऑल अट्रैक्टिव और छः नंबर knotty dancer दोनों ही फाइनल एंट्री में है। और इस रेस में दोस्तों जो मेरा पिक रहेगा चार नंबर golden oaks ए संदेश और छः number knotty dancer S John. One two की बैट है यार, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। अगर दो घोड़े और आ, मैं इसमें टॉप में देखूं तो एक नंबर Agnostic नो डाउट यार बन रहा है और बट मुझे थोड़ा सा ये लग रहा है भाई कलकत्ता का घोड़ा है, पता नहीं बेंगलोर में कैसा परफॉर्म करे, बस थोड़ा सा यही एक डाउट है मुझे। अदरवाइज घोड़ा सुपीरियर है नो डाउट यार। अगर ये कलकत्ता में होता तो शायद एक बेंगलोर के घोड़े बेंगलोर के ही होते हैं। और दो नंबर ऑल अट्रैक्टिव भी बहुत बढ़िया लग रहा है यार, मतलब चार घोड़े तो बहुत सुपीरियर लग रहे हैं। और वन टू की बैट है जैसा मैंने बताया, तो काफ़ी वैसे ही थोड़ा सा डेंजर जोन में डाल दिया गया है रेस को। तो यहाँ पे मैं यही दो घोड़े यार मुझे ज़्यादा समझ आ रहे हैं। चार number golden oaks front runner है ए संदेश के नीचे और छः नंबर knotty dancer और ट्रैक बहुत सुपीरियर जा रहा है यार एस जॉन के नीचे, और ये उम्मीद करूंगा कि यहाँ पे एक बेटर रन दे। और आठवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर क्लास फोर की रेस है यार। यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों चार number star admiral R Anderson और नौ number step to destiny S Saqlain. ठीक है दोस्तों। और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों लास्ट रेस में बारह सौ मीटर क्लास फाइव की रेस है। यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों तीन नंबर लकी अगेन यार, मोक बहुत बढ़िया दे रखी है घोड़े की और यहाँ पे उम्मीद करते हैं जॉकी का थोड़ा सा वो लग रहा है बट मोक है और ट्रैक भी अच्छा जा रहा है, पहला रन है तो यहाँ पे उम्मीद करते हैं कि घोड़ा एक बेटर रन दे। और दूसरा घोड़ा पिक करके चलूंगा इसी रेस में दोस्तों छः नंबर अल्टियर। लास्ट टाइम गुड थर्ड लगा है घोड़ा सी माई हील्स के आगे। तो तौसीफ खान बैठा हुआ था, विवेक जी बैठ गया सिक्सटी वन के जी वेट का थोड़ा सा वो लग रहा है सिक्सटी टू में ऑलरेडी भागा हुआ है। तो कार्ड यार थोड़ा सा मिला जुला है बेंगलोर थोड़ा सा इस बारी कुछ बेटर देखने को मिल रहा है क्योंकि बेंगलोर में जॉकी और घोड़े सारे ही दोनों ही बड़े बड़े नाम आ जाते हैं। तो इसलिए बेंगलोर ही थोड़ा ठीक लग रहा है, चेन्नई थोड़ा सा आज ऐसी कार्ड लग रहा है। खैर ठीक है दोस्तों, ऑल द बेस्ट यार, और इसके बाद मिलते हैं दोबारा से दो रेसें कलकत्ता और चेन्नई। तो ठीक है दोस्तों, अपना ध्यान रखें, बाय, टेक केयर मेरे भाइयों, बाय।